Friends, AIIMS NORCET का एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, दो चार दिन ही बाकी हैं। एडमिट कार्ड आ चुके हैं, सेंटर्स चेक कर लीजिएगा और सारे डॉक्यूमेंट जो भी रिक्वायरमेंट्स उसमें मांगी गई हैं वह लेके जाएं। एडमिट कार्ड, आधार कार्ड या जो भी आईडी प्रूफ मांगा है, वन फोटोग्राफ, ये सब चीज़ें लेकर जानी है। ये सब चीज़ें ज़रूर संभाल कर लेकर जाएं। एक बात और, टाइम से पहले पहुंचना है, कम से कम आधा घंटा पहले। गेट, कई बार हम क्या करते हैं कि जो गेट क्लोज होने का टाइम होता है उसके अकॉर्डिंग चलते हैं। अगर आप याद रखिए दो मिनट भी लेट हो गए तो मैंने कई बार ऐसे स्टूडेंट को एग्जाम से बाहर होते हुए देखा है जो दो मिनट या एक मिनट ही लेट हुए और उनके सामने ही गेट बंद हुआ है। और एक बार अगर गेट बंद हो गया तो फिर वो ओपन नहीं करते हैं, फिर आपका पूरा टाइम ख़राब हो सकता है और आपका आ, सब कुछ वेस्ट हो सकता है, आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन वेस्ट हो सकती है। तो आपको क्लोजिंग टाइम से नहीं, गेट ऑफ एंट्रेंस का जो ओपनिंग टाइम होता है वहाँ से आधा घंटा पहले आप सेंटर पे पहुँचें। कई बार मेट्रो लेट हो जाती है, कई बार बस ट्रेन लेट हो जाती है, कई बार हमें सेंटर नहीं मिलता है, कई बार एक ही नाम के दो दो सेंटर्स होते हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ओपनिंग गेट के टाइम से आप आधा घंटा पहले का मार्जिन लेकर चलें। चलिए, एक क्वेश्चन जो आपके काम आने वाला है आज से तीन से चार दिन के बाद। बॉर्डर लाइन Personality disorder, लगातार हम Personality disorder के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। बॉर्डर लाइन Personality disorder है, क्लाइंट बिकम नॉजिएटेड, उसे नॉजिया हो रहा है, वॉमिट्स कर रहा है immediately after drinking two ounce of shampoo as a suicide gesture. मरीज सुसाइड जेस्चर दिखा रहा है, उसने दो आउंस ऑफ शैम्पू पी लिया है और जैसे ही उसने पिया है इमीडिएटली वो वॉमिट करना स्टार्ट कर रहा है और उसे घबराहट हो रही है। और बॉर्डर लाइन Personality disorder का केस है। Appropriate initial response by the nurse, appropriate initial response by the nurse. मैं फिर बोलूंगा, इस चीज पर फोकस कीजिए, initial response by the nurse. Promptly notify the attending physician, immediately हम फिजिशियन को कंसर्न करेंगे, नोटिफाई करेंगे। Immediately apply suicide precaution, immediately suicide precautions को स्टार्ट कर देंगे। Check vitals and give syrup ipecac, check vital and give syrup ipecac. देखिए, और last, sit quietly with client until nausea and vomiting subside, until nausea vomiting subside. बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए, एक बात सोचिए, एक बात सोचिए, ड्रग जब तक फिजिशियन प्रेस्क्राइब ना करे कोई भी ड्रग नहीं देनी जा, दी जाती है। दूसरी बात, नोजिया वॉमिटिंग एक्सपेक्टेड है क्लाइंट से, अगर कोई इतना ज़्यादा शैम्पू पी ले तो दो आउंस, एक आउंस में थर्टी एम एल होता है, थर्टी एम एल होता है, तो लगभग उसने साठ एम एल शैम्पू पी लिया तो वो तो वॉमिट करेगा ही, वो तो रिफ्लेक्स आएगा ही आएगा। तो उसमें हमें कोई ऐसा सिरप वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है, ये एक्सपेक्टेड है, तो ये आंसर नहीं है। इमीडिएटली अप्लाई सुसाइड प्रिकॉशन, ये एक प्री मैच्योर रेस्पॉन्स होगा, ये एक प्री मैच्योर रेस्पॉन्स होगा। अभी सुसाइड प्रिकॉशन या one to one close observation की ज़रूरत नहीं है।
आप जा ये क्यों नहीं है, आपके मन में ये भी कंफ्यूजन आ रहा होगा। देखो, हम लगातार बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी के क्वेश्चन या पर्सनैलिटी डिसऑर्डर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और आपने देखा होगा कि बड़े ही ड्रामेटिक और अटेंशन सीकिंग बिहेवियर दिखाते हैं। इनको पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के क्लस्टर बी में रखा गया है। क्लस्टर बी में वो सारी बीमारियां आती हैं, वो सारे पर्सनैलिटी डिसऑर्डर आते हैं जो ड्रामेटिक होते हैं, जो इरोटिक होते हैं। तो ये अटेंशन खींचने के लिए, चालाकी दिखाने के लिए ये अपने व्यवहार को ड्रामेटिक वे में प्रेजेंट कर सकते हैं। तो साठ एम एल शैम्पू उसने पिया है, एक्सपेक्टेड है, ये आंसर नहीं होगा। इमीडिएटली सुसाइड प्रिकॉशन अप्लाई करने की जरूरत यहाँ नहीं है। हाउएवर it is necessary कि हम फिजिशियन को बताएंगे, बट क्वेश्चन में पूछा है इनिशियल रेस्पॉन्स। तो सबसे पहले जैसा कि मैंने बार बार बोल रहा हूं कि ये वॉमिट होना और नॉइजीटेड होना एक्सपेक्टेड है, हम उसके पास बैठेंगे, हम उसे ये दिखाएंगे, क्योंकि मैंने बोला ना अटेंशन खींचने के लिए ऐसा करते हैं, तो हम दिखाएंगे कि नर्स जो है वो केयर कर रही है क्लाइंट की या नर्स केयर कर रहा है क्लाइंट की, उसके पास बैठेंगे जब तक कि नॉइजी और वॉमिटिंग सबसाइड ना हो जाए, and then we can proceed for the first step. तो right answer is D, right answer is D, D is the right answer. आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं। Thank you, have a nice day and good luck for this NORCET two thousand twenty three exam.